पुनिशर बंदगी अपने रिष्टे को लेकर इंदिरों काफी सुर्खियों में हैं बंदगी कालरा को लेकर चल रही बातों पर उनके भाई वासू अब सामने आए हैं और कहा है कि बंदगी ने कुछ भी गलत नहीं किया बंदगी के भाई ने एक इंटरिव्यू में कहा कि हमें बंदगी से कोई भी नाराज़गी नहीं है बंदगी जो भी कर रही है वा सिर्फ और सिर्फ खेल के लिए है बंदगी और पुनिश के बीच किसी भी तरह कोई रिष्टा नहीं है पहले एपिसोड में ही बंदगी ने पूनिस चे कहा था कि शो में बने रहने के लिए वाप यार का नाटक करेंगी हाँ अगर बंदगी पूनिस के साथ में कोई सच का रिश्टा रखती हैं तो हमें इस बात का बहत दुख होगा इसके साथ ही वसु ने बंदगी के एक्स बाइफरंड की बातों को भी पकवास करा दिया है वसु को कहना है मेरे परिवार ने डैनिस को कभी नहीं देखा और नहीं उससे बात की है बंदगी ने उसके बारे में बताया जरूर है लेकिन हम उसे नहीं जानते पता दे की हाली में मीडिया रिपोर्टर्स में दावा किया गया था कि बंदगी कालरा की हरकोतों की वज़ा से उनके पिता का बलड पेशर हाई हो गया है और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है हाला कि बंदगी के भाई ने इस तरह की खबरों को अफ़वा बताया था ऐसी और भी तिल चस्प खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूँ